नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों आज हम 3 दिसंबर 2022 का करंट अफेयर देखेंगे। तो चलिए चलते हैं अपने पहले प्रश्न की तरफ। तो दोस्तों हमारा पहला प्रश्न है कि भारत का पहला निजी लॉन्च पैड कौन सा स्थापित किया गया? ठीक, तो इसका आंसर है अग्निकुल कॉसमॉस। ठीक, भारत का पहला निजी लॉन्च पैड, ठीक, अग्निकुल कॉसमॉस। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो इसे ज़रूर याद रखिएगा। चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो दोस्तों जो हमारा दूसरा प्रश्न है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया गया? तो इसका आंसर है एक दिसंबर। जी हाँ, एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया गया। तो अब चलते हैं अपने तीसरे प्रश्न की तरफ। तो हमारा तीसरा प्रश्न है, बीएसएफ ने अपना अट्ठानवा स्थापना दिवस कब मनाया है? तो बीएसएफ ने अपना अट्ठानवा दिवस कब मनाया है? तो इसका आंसर है एक दिसंबर। तो एक दिसंबर को बीएसएफ का बीएसएफ ने अपना अट्ठानवा स्थापना दिवस मनाया है। अब चलते हैं अपने चौथे प्रश्न की तरफ। तो चौथा प्रश्न कहता है, अंतर्राष्ट्रीय जगुआर दिवस कब मनाया गया? तो इसका सही आंसर है उनतीस नवंबर। जी हाँ दोस्तों, उनतीस नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय जगुआर दिवस मनाया गया। अब चलते हैं अपने पांचवें प्रश्न की तरफ। तो दोस्तों हमारा पांचवा प्रश्न है कि para sports person of year पुरस्कार किसे मिला? ठीक, तो इसका आंसर है अवनी लेखरा। ठीक है, para sports person of year पुरस्कार अवनी लेखरा को दिया गया। ठीक, अब चलते हैं अपने छठे प्रश्न की तरफ। तो छठा प्रश्न कहता है कि नए राजस्व सचिव कौन बने हैं? तो इसका आंसर है संजय मल्होत्रा। जी हाँ, संजय मल्होत्रा को नए राजस्व सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, अब चलते हैं अपने सातवें प्रश्न की तरफ। तो हमारा सातवां प्रश्न कहता है कि I N T U C Karnataka के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका आंसर है लक्ष्मी वेंकटेश। ठीक, लक्ष्मी वेंकटेश को I N T U C Karnataka के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक, अब चलते हैं अपने आठवें प्रश्न की तरफ। तो हमारा आठवां प्रश्न कहता है कि पुरुषों के विश्व कप खेल में पहली महिला रेफरी कौन बनी? तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे ज़रूर याद रखिएगा। पुरुषों के विश्व कप खेल में पहली महिला रेफरी कौन बनी? तो इसका आंसर है स्टेफनी फ्रापार्ट। जी हाँ, इन्हें पुरुषों के विश्व कप खेल में पहली महिला रेफरी बनाया गया है। ठीक, अब चलते हैं अपने नौवें प्रश्न की तरफ। तो हमारा नौवां प्रश्न है, हॉर्नबिल महोत्सव कहाँ शुरू हुआ? जी हाँ, हॉर्नबिल महोत्सव कहाँ शुरू हुआ? तो इसका आंसर है नागालैंड। तो नागालैंड में हॉर्नबिल महोत्सव शुरू किया गया है, ठीक, नागालैंड में। तो चलते हैं दसवें प्रश्न की तरफ। तो दोस्तों हमारा दसवां प्रश्न है कि उत्तराखंड सरकार ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो इसका आंसर है प्रसून जोशी। जी हाँ दोस्तों, प्रसून जोशी को उत्तराखंड सरकार ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको सभी को अच्छा लगा होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।